नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने ही YouTube channel Yash Gyan Knowledge में। दोस्तों, शून्य से शिखर तक पहुंचने के लिए आदमी क्या-क्या नहीं करता है, तभी जाकर वो एक कामयाब व्यक्ति बन पाता है। इसका उदाहरण है भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री Narendra Damodar Das Modi. तो आइए जानते हैं आज उन्हीं के बारे में कि उन्होंने शून्य से शिखर तक का सफर कैसे तय किया। नरेंद्र मोदी का जन्म 17 सितंबर 1950 को गुजरात में हुआ था। भारत के प्रधानमंत्री का बचपन संघर्षपूर्ण रहा। उनका पूरा नाम Narendra Damodar Das Modi. एक चाय बेचने वाले कभी देश का पीएम भी बनेगा, किसी ने सोचा भी नहीं था। मोदी ने राजनीति शास्त्र में एमए किया। बचपन से ही उनका संघ की तरफ खासा झुकाव था और गुजरात में आरएसएस का मजबूत आधार भी था। साल उन्नीस सौ सड़सठ में 17 साल की उम्र में वह अहमदाबाद पहुंचे और उसी साल उन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की सदस्यता ली। इसके बाद 1974 में वे नवनिर्माण आंदोलन में शामिल हुए। इस तरह सक्रिय राजनीति में आने से पहले मोदी कई वर्षों तक राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रचारक भी रहे। कहा जाता है कि मोदी जब छोटे थे तो गुजरात के शर्मिष्ठा झील में अक्सर खेलने जाया करते थे। उन्हें पता नहीं था कि उस झील में मगरमच्छ काफ़ी संख्या में है। एक बार एक मगरमच्छ ने खेलते हुए मोदी को पकड़ने की कोशिश की। इस दौरान उन्हें गंभीर चोट आई थी, पर वे मगरमच्छ के चुंगल से बच निकले थे। मोदी के पिता वादनगर रेलवे स्टेशन पर चाय बेचते थे। बचपन में मोदी को जब भी पढ़ाई से समय मिलता था, वे अपने पिता की मदद करने दुकान पर पहुंच जाया करते थे। मोदी को बचपन से ही कविताएं लिखने का शौक है। उन्होंने गुजरात में कई कविताएं लिखी और फोटोग्राफी का भी शौक रखते हैं। मोदी को स्कूल के दिनों में नाटक करना भी खूब पसंद था। युवावस्था में लोगों की मदद करने के लिए भी नाटक में हिस्सा लिया करते थे। मोदी का जीवन बेहद अनुशासित रहा। उन्हें बचपन से ही सुबह उठना पसंद है, चाहे कोई भी मौसम हो, वो सुबह पाँच से साढ़े पाँच बजे के बीच उठ जाते हैं। अगर वो रात को देर से भी सोए हो तो सुबह उठने के लिए समय को नहीं बदलते हैं। मोदी भी हमेशा से भारतीय सेना में जाना चाहते थे। जामनगर के पास बने सैनिक स्कूल में पढ़ना चाहते थे, लेकिन तब परिवार के पास स्कूल की फीस देने के लिए भी पैसे नहीं थे। मोदी जी जब छोटे थे तो एक दिन वे सन्यासी से मिले। वे उनसे इतना प्रभावित हुए कि युवा अवस्था में ही सन्यासी बनकर काफी भ्रमण किया। मोदी ने 1965 के भारत पाक युद्ध के दौरान रेलवे स्टेशन पर जाकर सैनिकों की मदद की। उन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ में गुजरात में बाढ़ पीड़ितों की भी काफ़ी मदद की थी। 2001 में जब गुजरात में भूकंप के आने से 20,000 लोग मारे गए, तब राज्य में राजनीतिक सत्ता भी बदलाव हुआ। दबाव के चलते तत्कालीन मुख्यमंत्री केशुभाई पटेल को अपना पद छोड़ना पड़ा। पटेल की जगह नरेंद्र मोदी को राज्य की कमान सौंपी गई और उसके बाद मोदी ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा।
नरेंद्र मोदी बचपन से ही आरएसएस से जुड़े हुए थे। उन्नीस सौ अंठावन में दीपावली के दिन गुजरात आरएसएस के पहले प्रांत प्रचारक लक्ष्मण राव इनामदार उर्फ वकील साहब ने नरेंद्र मोदी को बाल स्वयंसेवक की शपथ दिलाई थी। मोदी आरएसएस की शाखाओं में जाने लगे, लेकिन जब मोदी ने चाय की दुकान खोली तो शाखाओं में उनका आना जाना कम हो गया। समय साल 2012 मोदी का बीजेपी में इतना बड़ा कद हो गया था कि उन्हें पार्टी के पीएम उम्मीदवार के रूप में देखा जाने लगा था। 20 दिसंबर 2012 को गुजरात चुनाव में मोदी ने फिर बहुमत हासिल किया और राज्य में तीसरी बार अपनी सत्ता का डंका बजाया। आज हम आपको मोदी जी के बारे में एक ऐसा अनजान बात बताएंगे जो आप लोग नहीं जानते होंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की जीवन का एक ऐसा पक्ष है जिसके बारे में लोग ज़्यादा नहीं जानते हैं। वो पक्ष है उनके हिमालय पर रहने का। मोदी के बारे में कहा जाता है कि उन्होंने अज्ञातवास के तौर पर कई साल हिमालय पर जाकर बिताए। उस दौरान उनके परिवार तक को नहीं पता था कि वो कहाँ हैं, जीवित हैं या नहीं और क्या कर रहे हैं। Narendra Modi the architect of a modern state नामक किताब में बताया गया है कि जब ग्रेजुएट ना होने के कारण उन्हें रामकृष्ण मिशन में एंट्री नहीं मिली तो वे हिमालय पर चले गए थे।
प्रधानमंत्री बनने के बाद जनवरी 2015 में जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा से पहली बार मिले थे, तब उनसे ज़्यादा चर्चा उनके सूट की हुई थी।
जनवरी 2015 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिकी राष्ट्रपति बराक ओबामा के साथ मुलाकात के वक्त एक खास बंद गला सूट पहना था। इस सूट पर पीले रंग की लंबी पट्टियां थी जिस पर उनका पूरा नाम नरेंद्र दामोदर दास मोदी लिखा हुआ था। बता दें कि दुनिया भर में चर्चित इस सूट को हीरा कारोबारी रमेश कुमार भीखा भाई बिरानी ने मोदी को गिफ्ट किया था। मोदी के इस सूट की कीमत को लेकर काफ़ी बवाल भी हुआ था। दिल्ली विधानसभा चुनाव के दौरान सूट की कीमत पूछी गई तो bjp प्रवक्ता संबित पात्रा ने इसकी कीमत चार हजार रुपये बताई थी। कांग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांधी ने एक रैली में इसे दस लाख रुपये का बताया था। नरेंद्र मोदी के इस कढ़ाईदार सूट को नीलामी में सबसे महंगा बिकने वाले सूट के तौर पर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी जगह मिली है। नरेंद्र मोदी को हम कई तरह के गेटअप में देखते हैं। दरअसल स्टाइल के मामले में मोदी बचपन से ही थोड़े अलग हैं। कभी बाल बढ़ा लेते हैं तो कभी सरदार के गेटअप में आ जाते हैं। रंगमंच उन्हें खूब लुभाता था। नरेंद्र मोदी स्कूल के दिनों में नाटकों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे और अपने रोल पर काफ़ी मेहनत भी किया करते थे। तो दोस्तों, ये थी नरेंद्र मोदी की कुछ अनसुनी बातें जो हमने आपको बताई। उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें ताकि हम आगे भी ऐसा ही वीडियो आपको बनाकर।